हाँ जी दोस्तों, तो अपने ऑडिट के अपन फ्री फास्ट ट्रैक बैच के अंदर chapter number 16 that is internal audit पे पहुंच चुके हैं, जो अपना ऑडिट का बिल्कुल फ्री फास्ट ट्रैक बैच चल रहा है। हाँ जी बिल्कुल फ्री है, पूरा का पूरा यूट्यूब पे मिल जाएगा आपको। उसके अंदर अपने आपने जिन्होंने पुरानी वीडियो देख रखी है उनको तो पता है, अपनी अंडरस्टैंडिंग तो चल रही है, समझने वाला काम चल ही रहा है, प्लस साथ में जिससे आईसीआई साथ में मार्क्स भी देगा, मतलब क्योंकि एक तो केस सिनेरियो एमसीक्यूज के लिए अंडरस्टैंडिंग तो जरूरी है, वरना आपके मार्क्स आएंगे नहीं, आपको समझ नहीं आएगा। प्लस साथ में जब तक आप exact answer, same language, same मतलब सेम हेडिंग और सेम कीवर्ड ना लिख के आ जाओ तब तक मार्क्स नहीं मिलेगी। तो साथ में जो रट्टाफिकेशन है ना सर, तो रट्टाफिकेशन की जिम्मेदारी भी मैंने ही ले रखी है। आपको बस वीडियो देखते जानी है, आप बस वीडियो चुपचाप देख लेना, आपको समझना याद कराना सब कुछ मैं करवा दूंगा। ठीक है सर, तो चलो अपन शुरू करते हैं। देखो भाई ये हाँ ये है एक तो जो होने वाला है ये अपनी उसी बुक से होने वाला है। नीचे मैं अगर आपको बुक लेनी हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा। ये बुक आप देख लो, पूरी चार्ट कलरफुल फॉर्मेट के अंदर है, ओनली 530 समथिंग पेजेस के अंदर कॉन्सेप्ट भी कवर है, प्लस क्वेश्चन भी कवर है भाई। हाँ जी क्वेश्चन भी इसी के साथ कवर है, आपको कोई दूसरा क्वेश्चन बैंक लेने की जरूरत नहीं, इसी के अंदर है। ये देखो ये टॉपिक हो गया पूरी चार्ट टेबलर फॉर्मेट में, पूरी टेबलर फॉर्मेट में लिमिट, कलरफुल, हाईलाइटेड सब है। अब उसके नीचे उसका क्वेश्चन भी आ गया, जितने भी क्वेश्चन थे उसके नीचे क्वेश्चन भी आ गए, फिर वापस क्वेश्चन भी आ गया, ये टॉपिक भी इसी के साथ कवर हो गया, क्वेश्चन भी के साथ कवर हो गया। इस वजह से अपने नंबर ऑफ पेजेस बहुत कम हो गए हैं। ठीक है सर, तो चलो अपन शुरू करते हैं। ये सर इंट्रोडक्शन सबसे पहले Internal audit का देखो मैक्सिमम पार्ट तो ऐसे 610 के अंदर ऑलरेडी कवर है, तो उसके अंदर वो टॉपिक जो उधर कवर है वो अपन यहाँ पे नहीं करेंगे, वो ऐसे 610 की वीडियो के अंदर कवर हो जाएंगे, वो हो चुके हैं। ठीक है, अब सर इसके अंदर बात ऐसी है कि Internal audit क्या होती है वो सब हो गया था कि एक स्टैट्यूटरी ऑडिट होती है, एक कंपनी मैनेजमेंट खुद अपनी कंपनी की टीसीडब्ल्यूजी मैनेजमेंट शेयर होल्डर खुद अपनी कंपनी की Internal audit कराते हैं डे टू डे ऑपरेशन की कि हमारी ऑडिट सही चल रही है नहीं चल रही है। जो स्टैट्यूटरी ऑडिट होती है ना वो जनरली केवल एफएस रिलेटेड रहती है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट चेक करने होते हैं उसको, कि जो कौन सी स्टैट्यूटरी ऑडिट जो अपन पढ़ते हैं एसएस वाली, स्टैंडर्ड ऑडिटिंग वाली। तो ये है Internal audit, इसके ऊपर लगते हैं, इसके ऊपर एसएस लगते हैं, कौन से लगते हैं एसएस लगते हैं स्टेट पे, इस पे लगते हैं S I A standard on internal audit जो आईसीआई ने अलग से रिलीज करके, ऐसे ना स्टैंडर्ड, ये ना रिकमेंडरी है नेचर के अंदर, क्या है भाई रिकमेंडरी, मैंडेटरी नहीं है फॉलो करना, रिकमेंडेटरी है ओनली। तो Internal audit के अंदर आपको फाइनेंशियल स्टेटमेंट भी चेक करना होता है, इंटरनल कंट्रोल भी चेक करना होता है, ऑपरेशंस भी चेक करना होता है, असेट भी चेक करनी होती है, लॉ एंड रेगुलेशन भी चेक करना होता है, मतलब सब कुछ, इवन एफएस रिलेटेड मैटर और नॉन फाइनेंशियल मैटर भी आपको चेक करने होते हैं, सब कुछ आपको चेक करने होंगे। ठीक है ना। तो Internal audit का अपना सब कुछ स्कोप होगा, और बाकी इसका स्कोप मैनेजमेंट टीसीडब्ल्यूजी अलग से लिख के दे देती है कि आपको ये ये करना है, क्योंकि वही लोग अपॉइंट कर रहे हैं, तो आपका स्कोप वो डिफाइन करके दे देगी कि आपको ये यही करना है, इसके अलावा और कुछ नहीं करना है।
तो चलो सर इंट्रोडक्शन, इसका डेफिनेशन क्या होती है, वो अश्योर करता है effectiveness of internal control, internal control का इफेक्टिवनेस अश्योर करता है and risk management process, internal control और रिस्क मैनेजमेंट प्रोसेस देखता है कि कंपनी ने जो भी इंटरनल कंट्रोल जो भी रिस्क मैनेजमेंट प्रोसेस लगाया हुआ है वो बिल्कुल अच्छा लगा हुआ है, जिससे गवर्नेंस अच्छी और ऑर्गेनाइजेशन का ऑब्जेक्टिव पूरा हो जाए। स्कोप और ऑब्जेक्टिव क्या होता है आईएफ का, ये अपन ऐसे 610 के अंदर पढ़ चुके हैं ऑलरेडी, ठीक है ना। हाँ जी, तो अपना स्कोप ऑब्जेक्टिव आया ऐसे 610 के अंदर है, मतलब स्कोप के अंदर ओवरऑल अपन ऐसे 610 के अंदर पढ़ा था अपना गिर आईसीएफआर की गवर्नेंस चेक करना पड़ता है, internal control laws and regulation वगैरह, आईसी इंटरनल कंट्रोल सब कुछ उसको चेक करने पड़ते हैं ना, तो वो वहां पे अपन ने डिस्कस करका है, यहाँ पे अपन वापस नहीं देखेंगे। पर कुल मिला के ये ना, ये बियॉन्ड एडवाइजरी सर्विस वगैरह सब कुछ चेक करेगा, सिर्फ फाइनेंशियल पे नहीं रुकेगा, operational activity, internal control, law and regulation सब कुछ चेक करेगा। ये जो है I A S B S I A है, मतलब Internal audit स्टैंडर्ड बोर्ड जो आईसीआई ने बनाया हुआ है एक पूरा, जो एसआईए रिलीज करता है। जैसे अपने नॉर्मल ऑडिट के लिए एसएस होते हैं स्टैंडर्ड ऑडिटिंग, इसके लिए होते हैं स्टैंडर्ड ऑन इंटरनल ऑडिटिंग। जो है ना वो बनाता है वो केवल रिकमेंडेटरी है, मैंडेटरी नहीं है फॉलो करना, केवल रिकमेंडेशन देता है। इंटरनल ऑडिट करने के लिए आपको ये ये एस आई ऐसे ऐसे फॉलो करने और रिकमेंडेशन देता है। एप्लीकेबिलिटी, एक तो इंटरनल ऑडिट आप वॉल्यूंटरी करा सकते हैं, मैनेजमेंट कोई भी वॉल्यूंटरी करा लो, पर एक होता है कि मैंडेटरी, कुछ कंपनी के लिए मैंडेटरी कर रखे इंटरनल ऑडिट आपको करानी करानी है, day to day operation regular आपको चेक कराने ही कराने हैं। सेक्शन 138 ऑफ कंपनीज एक्ट बोलता है कि इन इन कंपनी पे मैंडेटरी है इंटरनल ऑडिट कराना। लिस्टेड कंपनी पे तो सबको लगता ही लगता है, सारे लो रेगुलेशन सबको लिस्टेड पे तो उन्होंने ठोके रखे। Listed unlisted private, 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 listed unlisted private. अब अनलिस्टेड के अंदर टी ओ पी ओ, नीचे से चलो टी ओ पी ओ, टोपो, टोपो क्या है ये टोपो, नीचे से ऊपर टोप ओ, टोपो टोपो, नीचे से ऊपर टोपो टोपो। टी से टर्नओवर, ओ से आउटस्टैंडिंग लोन बोरिंग कितनी है कंपनी की, बैंक और पब्लिक एफआई से जो उन्होंने लिंक दिया, ओनली बैंक और पब्लिक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से, इंडिविजुअल वगैरह का लोन इधर नहीं देखेंगे। Paid up share capital, P से पेड अप शेयर कैपिटल, ओ से आउटस्टैंडिंग डिपॉजिट, जो भी डिपॉजिट लिया उसने पब्लिक से वो, तो ये दोनों लोन जैसे हो गए, दोनों लोन जैसे हो गए, ठीक है। ओ ओ ओ से एक तो आउटस्टैंडिंग लोन हो गया, एक ऊपर वाला ओ से डिपॉजिट। तो अगर ये लिमिट अगर इतनी हो गई आपकी तो आपको इंटरनल ऑडिट कराना कंपलसरी हो जाएगी, ऐसा हो रहा है। लिस्टेड को तो हमेशा करानी है, अनलिस्टेड पब्लिक कंपनी को कब करानी है? अनलिस्टेड पब्लिक कंपनी को कब करानी है? जब टोपो पूरी हो जाए, टोपो पूरी हो जाए। टर्नओवर 200 करोड़ तक, टर्नओवर 200 करोड़ या फिर 200 करोड़ या 200 करोड़ के ऊपर चले गया तो कराना है। आउटस्टैंडिंग इसको ऐसे करो, टोपो हो गया टीओपीओ, अब ऊपर से चलो 25 50 100 200, 25 का डबल 50, 50 का डबल 100, 100 का डबल 200, 25 का डबल 50, 50 का डबल 100, 100 का डबल 200, ठीक है। तो मल्टीप्लाई टू करते जाओ उसको, तो ऐसे नीचे से ऊपर चलो टीओपीओ, फिर ऊपर से नीचे चलो 25 50 100 200, तो आउटस्टैंडिंग डिपॉजिट 25 करोड़ वाली ग्रेटर देन इक्वल टू।
और यहाँ पे paid up share capital loan 50 crore। एक ये वाली लिमिट अकेली है, ये वाली लिमिट कि लोन कितना है बैंक और एफआई से इज ग्रेटर देन, यहाँ पे क्या देखना ओनली ग्रेटर देन देखना है, यहाँ पे इक्वल टू का साइन है। जब 100 करोड़ से जब एग्जिट हो जाए तभी आपको Internal audit करानी है, अगर अप टू 100 करोड़ तक है तो आपको नहीं करानी, बाकी तो ग्रेटर देन इक्वल टू का साइन है। तो लोन के अंदर ध्यान रखना ग्रेटर देन का साइन है ओनली 100 करोड़। टर्नओवर 200 करोड़ या 200 करोड़ के ऊपर हो गया तो करानी है, ठीक है ना सर। अब जो लिमिट देखनी है अपन को, turnover during the preceding financial year देखेंगे, पिछले साल का फाइनेंशियल ईयर का टर्नओवर देखेंगे, लोन एट वो बाद में देखते हैं, चलो ये रुको। और जो पेड अप शेयर कैपिटल देखेंगे वो भी पिछले साल का जो भी आ रहा होगा as on the date last date जो भी चल रहा होगा, तो ये प्रीसीडिंग ईयर का देखेंगे, ये भी प्रीसीडिंग का, ध्यान रखना ये लिमिट बहुत काम की आती है, प्रीसीडिंग ईयर का, ये प्रीसीडिंग ईयर का, तो प्रीसीडिंग ईयर का। पर ये वाला जो है ना लोन और आउटस्टैंडिंग डिपॉजिट, ये देखेंगे during the any point in time during the last previous year. ये इस साल का चल रहा है 2011, पिछले साल रहा था 2010, इस साल Internal audit करानी नहीं करानी है पिछले साल पर डिपेंड करेगा। टर्नओवर देखेंगे इस साल यहाँ पे कितना अक्यूमुलेटेड टर्नओवर हो गया, पेड अप शेयर कैपिटल भी देखेंगे यहाँ पे, दोनों चीज यहाँ पे देखेंगे। पर लोन और बोरिंग जो देखेंगे ना, मतलब लोन बोरिंग और outstanding deposit, loan borrowing outstanding deposit, अगर ड्यूरिंग द ईयर कभी भी ये लिमिट एग्जीड हो गई लोन बोरिंग या फिर आउटस्टैंडिंग डिपॉजिट की, मतलब 25 करोड़ या फिर ये 100 करोड़, कभी भी कभी भी ऐसा ड्यूरिंग द ईयर कभी भी हो गया at any point in time during the last previous year, तो आपको ऑडिट, आपको Internal audit करानी कंपलसरी हो जाएगी, ठीक है। तो ये इसका हो गया अनलिस्टेड पब्लिक। उसके बाद प्राइवेट कंपनी, ये अपन ने पढ़ा लिस्टेड कंपनी, अनलिस्टेड, फिर उसके बाद अनलिस्टेड पब्लिक कंपनी, फिर उसके बाद अब प्राइवेट कंपनी। प्राइवेट कंपनी के बाद नीचे की दो लिमिट लगेगी, यहाँ पे क्या लगेगी, ये लिमिट चलेगी टो, क्या लिमिट लगेगी, टो, यहाँ पे टी ओ बस, और टोपो पे पूरा मत जाओ, केवल टी ओ, बाकी की बाकी कितना भी एग्जीड कर जाए तो अन्य प्राइवेट कंपनी को तो नहीं करानी Internal audit, केवल ये लिमिट लगेगी टी ओ, टर्नओवर और आउटस्टैंडिंग लोन वगैरह, ये देखना है उसको, सौ दो सौ, सौ दो सौ, ठीक है। बाकी सेम ये during the preceding financial year और यहाँ पे at any point on time. अब Internal ऑडिटर कौन हो सकता है भाई, जैसे अपने पढ़ा स्टैट्यूटरी ओनली चार्टर्ड अकाउंटेंट ही कर सकता है जो कंपनी के अंदर है, इसके अंदर ऐसा नहीं है, ये चार्टर्ड अकाउंटेंट भी हो सकता है, कॉस्ट अकाउंटेंट भी हो सकता है। हाँ जी, तो अपन ने अब यहाँ पे ना internal chartered accountant, cost accountant कोई भी हो सकता है, चाहे वो प्रैक्टिस में हो या ना हो, वो तो भी हो सकता है, चाहे वो प्रैक्टिस में हो बंदा या ना हो तो भी वो Internal audit कर सकता है। इवन वो other than chartered accountant, cost accountant, कोई सा भी प्रोफेशन का अगर बोर्ड ने अप्रूव कर दिया, कोई भी अदर प्रोफेशन जो बोर्ड ने अप्रूव कर दिया वो भी हो सकता है, चाहे वो अपनी कंपनी का एम्प्लॉय भी हो सकता है और नहीं भी हो सकता है, कोई सा भी चलेगा Internal ऑडिटर, कोई सा भी चलेगा, एम्प्लॉय भी हो सकता है अपनी कंपनी का। अब जैसे पढ़ो करियर इन द, एक कोई बंदा था उसने अपना करियर बनाया इंडियन अकाउंटेंट ऑडिट सर्विस में, 25 साल तक वहाँ पे जॉब करी लो की सर्विस के अंदर, गवर्नमेंट में अब रिटायर हो गया। अब वो एक कंपनी चीफ Internal ऑडिटर बनाना चाह रही है, उसको बना सकती है क्या? बिल्कुल बना सकती है, इसके पास रिलेवेंट प्रोफेशनल है ये, अगर बोर्ड अप्रूव कर दे तो बना सकती है, क्योंकि उसके पास रिलेवेंट एक्सपीरियंस वगैरह है 25 साल का वैसे भी, तो अगर बोर्ड अप्रूव कर दे तो बोर्ड कर सकती है। अब ये ऊपर वाले एप्लीकेबिलिटी वाले क्वेश्चन है, वो लिमिट एग्जिट हो रही है नहीं हो रही वो देखना है। इस क्वेश्चन के अंदर तुमको ये देखना है, जो लिमिट दे रखी है 20-21 की भी दे रखी है और यहाँ पे ना 21-22 की भी दे रखी है। अपन को लिमिट कौन सी देखनी है, प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर वाले की, तुम सेम ईयर से कंफ्यूज मत हो जाना, बस ये तो देख लेना एक बार।
Consideration in internal audit plan. Internal audit का जब आपको प्लान बनाना है तो Internal audit के प्लान बनाते हुए आपको क्या क्या चीजें ध्यान में रखनी है। आप Internal audit करने जा रहे हो तो आप प्लान बनाओगे, कुछ तो प्लान लेके चलोगे, तो आपको क्या क्या चीजें ध्यान में रखनी है। What are the approach would a follow in preparing the internal audit plan. तो मैं एक जो भी मैं प्लान बनाऊंगा टीसीडब्ल्यू से डिस्कस कर लूंगा, जो भी प्लान बनाऊंगा उसको डेवलप डॉक्यूमेंट कर लूंगा मैं, ठीक है, टीसीडब्ल्यू से। वो मुझे financial as well as operational, operation चीजें भी चेक करने की, कंपनी प्रोडक्टिविटी है नहीं है, मशीनरी प्रोडक्टिविटी देनी दी है, कितना वेस्टेज हो रहा है, वो सब चीजें भी चेक करनी है Internal ऑडिटर को। तो तो मेरे को ये चीजें चेक करनी पड़ेगी, रिस्क कितनी है, असली में रिस्क कितनी है और मेरी रिस्क झेलने की कैपेसिटी कितनी है, उसको बोलते हैं रिस्क एपेटाइट, कि मेरी रिस्क झेलने की कैपेसिटी कितनी है। तो असली में रिस्क कितनी है और रिस्क एपेटाइट कितना है, रिस्क कितनी है, रिस्क एपेटाइट कितना है, वो सब देख के फिर मैं उस हिसाब से एरिया में एफर्ट्स लगाऊंगा कि हाँ भाई यहाँ पे रिस्क ज्यादा है और मेरी रिस्क एपेटाइट भी कम है, तो मैं उस एरिया में एफर्ट्स ज्यादा लगाऊंगा कि यार यहाँ पे इस एरिया में रिस्क ज्यादा है और मेरे रिस्क एपेटाइट कम है, तो मैं उस एरिया में एफर्ट्स ज्यादा लगाऊंगा, उस एरिया में एफर्ट्स लगाऊंगा। फिर जैसे मैंने उस एरिया में एफर्ट ज्यादा लगाया तो जो भी इनपुट होगा वो वेरिएबल इनपुट मैं मैनेजर को दे दूंगा। मैनेजर जो भी ऊपर मैनेजर है ना, उन्होंने तो अपन को रखा Internal audit करने के लिए, तो जो भी वैल्यूएबल इनपुट होगा मैं उन मैनेजर को दे दूंगा, उनको दे दूंगा। रिस्क कितनी है, रिस्क एपेटाइट कितनी है, रिस्क कितनी है, रिस्क एपेटाइट कितना है, रिस्क कितनी है कि रिस्क असली में कितनी है और मेरी रिस्क झेलने की कैपेसिटी कितनी है। तो मैं एक तो रिस्क देखूंगा, रिस्क एपेटाइट कितनी है, उस हिसाब से उस हिसाब से मैं उस एरिया, किस एरिया पे कितना एफर्ट लगाना है वो डिसाइड करूंगा, किस एरिया पे कितना एफर्ट लगाना है वो डिसाइड करूंगा। फिर जो भी वैल्यूएबल इनपुट होगा वो मैनेजर को दे दूंगा, मैनेजर्स को दूंगा, जो भी वैल्यूएबल इनपुट होगा वो मैं मैनेजर्स को दे दूंगा। तो भाई रिस्क कितनी है बिजनेस के प्रोसेस के अंदर और रिस्क की एपेटाइट कितनी है मेरे को रिस्क झेलने की। फिर उसके बाद मुझे एरिया डिसाइड करना है कि किस एरिया पे कितना एफर्ट लगाना है। तो मुझे सारे ऑडिटेबल एरियाज देखने पड़ेंगे, within the defined time range करने पड़ेंगे। एफर्ट देखना पड़ेगा किस एरिया के अंदर कितना एफर्ट मुझे लगाना है किस बिजनेस प्रोसेस के अंदर। वैल्यूएबल इनपुट, मुझे ऐसी Internal audit करनी है जो सामने वाली ऑर्गेनाइजेशन को कुछ वैल्यू दे, मैं उनको कोई आउटकम दूं कि आपकी ये गलती है, आप इनको सुधारो, फलाना ढिकरा करो। मैनेजरियल फंक्शन भी मुझे रिव्यू करना है, मैनेजरियल फंक्शन भी मुझे रिव्यू करना है कि मैनेजर के डिसीजन, ऑब्जेक्टिव वगैरह सब कुछ अचीव कर रहे हैं, हो रहे हैं नहीं हो रहे, मैनेजर का कोई डिसीजन मेकिंग में गलत तो नहीं कि मैनेजर डिसीजन करना ले लेता है, वो सब भी मुझे करना है। Internal audit का स्कोप क्या होता है? Internal audit का स्कोप के अंदर इन इन चीजों को रिव्यू करना होता है, इन इन चीजों को रिव्यू करना होता है। क्या होता है भाई? F O L, फोली सर, फोली सर कौन होता है भाई? फोली सर, फोली सर, इसको तुम करके इसको लिख सकते हो फोली सर। यहाँ पे ओ से ऑब्जेक्टिव हो गया, एल से लॉज एंड रेगुलेशन हो गया, ए से असेट हो गया, आई से इंटरनल कंट्रोल हो गया। तो F O L I, ठीक है, इसके अंदर अपन देख सकते हो फोलीसर, फोलीसर, ओलीसर, sorry Foley, F O A L I, F O A L I, या फिर तुम इसको ना, इसको बेटर, दो मिनट, दो मिनट, अभी अभी इसको ऊपर बेटर ले लेते दे सकते हैं, इसको अपन एक और दूसरा ले सकते हैं, जी से ले लेते हैं ना, जी ओ ए एल, इसको ले लो गोल, गोल और एक IC sir, goal internal control sir, goal internal control sir, इसको ले लो goal internal control sir, goal internal control sir, इससे आप जाएगा। कुल मिलाकर उसको क्या क्या चीजें चेक करनी होती है, internal control, asset, law, regulation, goal and objective, उसको ये तो चीजें चेक करनी करनी, ऊपर से तीन चीजें और चेक करनी कि ऑर्गेनाइजेशन का स्ट्रक्चर कैसा, जो ऑर्गेनाइजेशन का स्ट्रक्चर होता है ना, मोनोग्राम वगैरह, कि ये बंदा इसको रिपोर्ट करेगा, ये इसको करेगा, इसके बाद इतनी अथॉरिटी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, पूरा स्ट्रक्चर, फिर सीईओ के नीचे ये आएगा, इसके नीचे आएगा पूरा स्ट्रक्चर, वो सही बनाया हुआ बना हुआ, जो भी इंफॉर्मेशन मिल रही है वो रिलेवेंट एंड रिलायबल है या नहीं, जो भी इंफॉर्मेशन मिल रही है वो रिलेवेंट एंड रिलायबल है या नहीं। यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्सेज, जो भी आप रिसोर्सेज यूज कर रहे हो वो अच्छे से यूज कर रहे हो, नहीं कि ओवर यूज कर रहे हो, मिस यूज कर रहे हो रिसोर्सेज का। तो S I R, S I R से क्या होगा, एस से स्ट्रक्चर, आई से इंफॉर्मेशन, आर से रिसोर्सेज, एस से स्ट्रक्चर, आई से इंफॉर्मेशन, आर से रिसोर्सेज, एस से स्ट्रक्चर, आई से इंफॉर्मेशन, आर से रिसोर्सेज, एस से स्ट्रक्चर, आर से, आई से इंफॉर्मेशन, आर से रिसोर्सेज, एस से स्ट्रक्चर, आई से इंफॉर्मेशन, आर से रिसोर्सेज। तो एस आई आर, एस से स्ट्रक्चर, स्ट्रक्चर, आई से इंफॉर्मेशन, आर से रिसोर्सेज। फिर गोल आई सी, गोल आई सी अपन को गोल एंड ऑब्जेक्टिव चेक करने की, गोल एंड ऑब्जेक्टिव जो डिसाइड कर रहे हैं वो अचीव हो रहे हैं या नहीं हो रहे। ए से असेट सेफगार्ड की, जो भी असेट है वो सेफगार्ड है नहीं है, असेट की सेफ्टी भी Internal audit चेक करेगा कि असेट सेफ्टी में रह रही है या नहीं रह रही है। एल से लो एंड रेगुलेशन, आर मतलब लो एंड रेगुलेशन से आर से रेगुलेशन, कि रेगुलेशन प्लेन प्रोसीजर को वो कंप्लाई कर रहे हैं या नहीं कर रहे। और एक आई सी तो चेक करना ही है, इंटरनल कंट्रोल तो चेक करना ही करना है। ऑडिटर क्या इंटरनल कंट्रोल भी चेक करेगा कि इंटरनल कंट्रोल जो भी है इनका इंटरनल कंट्रोल सिस्टम वो अच्छा है या नहीं है, काम कर रहा है नहीं कर रहा, वो सब वो चेक करेगा। अब रिव्यू ऑफ ऑर्गेनाइजेशन का स्ट्रक्चर, अब ये अपने पढ़ा ना कि ऑर्गेनाइजेशन का स्ट्रक्चर को रिव्यू करना पड़ेगा उसको एस आई आर के अंदर, तो ऑर्गेनाइजेशन का स्ट्रक्चर कैसे वो रिव्यू कैसे करेगा वो देखना है। तो ऑर्गेनाइजेशन का स्ट्रक्चर रिव्यू करने के लिए क्वेश्चन भी आया हुआ है, फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन का चेक करने हैं, ऑपरेशन एक्टिविटी चेक करनी है, तो उसका ये देखना है कि ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर जो है ना वो सही है, ऑब्जेक्टिव को मीट कर रहा है अपने ऑर्गेनाइजेशन को। तो भाई फर्स्ट और टू पॉइंट सिमिलर है, बाकी के तीन चार पॉइंट पॉइंट सिमिलर है। फर्स्ट टू पॉइंट सिमिलर है, ऐसे याद कैसे करना है बता रहा हूँ ट्रिक, ये दो पॉइंट सिमिलर है और ये तीन चार पांच पॉइंट सिमिलर है, ऐसे याद रखना है। उसको देखना है कि जो ऑर्गेनाइजेशन का ग्रुपिंग पैटर्न है, मतलब ऑर्गेनाइजेशन का स्ट्रक्चर है बिल्कुल सही है कि ग्रुपिंग पैटर्न जो है ना, पैटर्न जो बना रखा है ऑर्गेनाइजेशन का, कि जिस बंदे को जितनी अथॉरिटी दे रखी है उसके पास उतनी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, जितनी उसको रिस्पॉन्सिबिलिटी है उतनी अथॉरिटी है, उसका ग्रुपिंग पैटर्न ऑर्गेनाइजेशन का जो स्ट्रक्चर उसका ग्रुपिंग पैटर्न सही है। पता चला किसी को रिस्पॉन्सिबिलिटी ज्यादा दे रखी है पर इतनी उसके पास अथॉरिटी नहीं है, तो काम कैसे करेगा, रिस्पॉन्सिबिलिटी दे दी अथॉरिटी तो दी नहीं काम करने की, तो कैसे करेगा। तो जो भी ग्रुपिंग पैटर्न है, अथॉरिटी रिस्पॉन्सिबिलिटी वो बिल्कुल सही है, ऑर्गेनाइजेशन का ऑब्जेक्टिव के हिसाब से कर रखी है। ऑर्गेनाइजेशन का जो स्ट्रक्चर बना रखा है वो बिल्कुल सिंपल और इकोनॉमिकल है, ऐसा नहीं बहुत कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर है किसको समझ में ही नहीं आ रहा। तो ग्रुपिंग पैटर्न है, रिस्पॉन्सिबिलिटी अथॉरिटी वो हार्मोनी है, ग्रुपिंग पैटर्न के हिसाब से वो चेक करना है अपन को, ठीक है। ऑर्गेनाइजेशन का स्ट्रक्चर सिंपल एंड इकोनॉमिकल, दोनों पॉइंट सेम, एक तो सेम सेम हो गए, ग्रुपिंग पैटर्न रिस्पॉन्सिबिलिटी अथॉरिटी दे रखी है और बिल्कुल सिंपल स्ट्रक्चर बना रखा है, बिल्कुल simple and economical organisation chart बना रखा है। तो grouping pattern organisation chart simple and economical बना रखा है। अब ये है भाई कोई भी दो बंदे को एक साथ आप ऑर्डर नहीं दो, दो बंदे एक दो काम एक ही बंदे को मत दे दो, या तो दोनों काम एक बंदे को मत दे दो। प्रिंसिपल जो आती है ना अपने बचपन में पढ़े थे बीएससी के अंदर कि एक तो यूनिटी ऑफ कमांड होता है और यूनिटी ऑफ एक और ना कि दोनों बंदे को ओवरलैप ना हो काम, ऐसा कुछ होता है, division of work, proper division of work होता था, ठीक है ना। तो वो अपन को यहाँ पे ध्यान से फॉलो करने पड़ेंगे कि भाई एक तो यूनिटी ऑफ कमांड, कि ऐसा नहीं हो कि एक बंदे को आप बार बार एक बंदा एक बंदा एक को ही रिपोर्ट कर रहा है, ऐसा ही होना चाहिए नहीं कि दो बंदे एक को काम बता रहे हो, कंफ्यूज हो जाएगा पूरा ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर में दे रखा है कि ये बंदा इसको भी रिपोर्ट करेगा इसको भी करेगा, तो दोनों जन को काम बताता जा रहा है, तो वैसे दिक्कत हो जाएगी। और अगर डुअल रिस्पॉन्सिबिलिटी, अगर वो यूनिटी ऑफ कमांड नहीं हो पा रहा, यूनिटी ऑफ कमांड नहीं हो पा रहा, तो डुअल रिस्पॉन्सिबिलिटी अगर हो रही है कि डुअल रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी ही होगी, तो प्राइमरी काम आपका कौन सा होगा वो फिक्स कर दो। अगर डुअल रिस्पॉन्सिबिलिटी अवॉइड नहीं कर सकते तो प्राइमरी वन को उसको फिक्स कर दो, ठीक है, यूनिटी ऑफ कमांड और ये प्लस अब जो भी काम कर रहा है डिवीजन ऑफ वर्क होना चाहिए। डिवीजन ऑफ वर्क मतलब एक काम एक ही बंदे को एक ही काम दो ना, पता लगा दोनों बंदों को एक ही काम पे लगा रखा है, दोनों बंदों को एक ही काम पे लगा रखा है कि जो हेड ऑफिस पे बंदा बैठा है वो भी सेम डिसीजन ले रहा है और जो मैं यूनिट पे बैठा हूँ यूनिट लोकेशन पे वो मैं भी वो सेम ले रहा हूँ, तो हम दोनों के बीच में कॉन्फ्लिक्ट होगा डिसीजन लेते हुए, मैं बोल रहा हूँ ये कर, वो बोलेगा कि नहीं इस तरीके से काम कर। तो रिस्पॉन्सिबिलिटी जो मैनेजर स्टाफ की हेड क्वार्टर पे, हेड ऑफिस पे और जो ऑपरेटिंग यूनिट पे बेचा है उसको ओवरलैप नहीं होना चाहिए, वो ओवरलैप नहीं होना। तीनों तरह के सेम हो गए। यूनिटी ऑफ कमांड होना चाहिए, reasonableness of span of control के साथ, स्पेन ऑफ कंट्रोल की एक बंदे को कितने जने रिपोर्ट करेंगे वो, तो यूनिटी ऑफ कमांड होना चाहिए। अगर यूनिटी ऑफ कमांड मतलब डबल रिस्पॉन्सिबिलिटी अवॉइड नहीं हो पा रही है तो प्राइमरी को फिक्स करो, प्लस ऑर्गेनाइज प्लस ओवरलैपिंग नहीं होनी चाहिए मैनेजर और, और यहाँ के वाले स्टाफ के में, ठीक है ना। तो फिर दो पॉइंट होगा, ग्रुपिंग पैटर्न और ऑर्गेनाइजेशन चार्ट होने के हिसाब से grouping pattern, authority responsibility, organisation chart simple economical होना चाहिए। फिर उसके बाद अपने ये पढ़ा है एक तो स्पेन ऑफ कंट्रोल में यूनिटी ऑफ कमांड अगर नहीं हो पा रहा है, रोल रिस्पॉन्सिबिलिटी अवॉइड, तो प्राइमरी आपको बतानी पड़ेगी प्राइमरी कौन सी है, और मैनेजरियल और हेड ऑफिस वाले को, हेड ऑफिस और ऑपरेटिंग यूनिट वाले कभी भी कॉन्फ्लिक्ट ना करें। Integrity, objectivity and independence of internal auditor. Internal auditor integrity होना, इंटीग्रिटी भी होनी चाहिए, ऑब्जेक्टिविटी भी होनी चाहिए, इंडिपेंडेंस भी होना चाहिए। वैसे तो इंटरनल ऑडिटर कंपनी का एम्प्लॉय हो सकता है, वैसे तो अपने पढ़ा कंपनी, तो एम्प्लॉय होने के बाद भी आप इतना श्योर रखो थोड़ा कि वो आपसे थोड़ा इंडिपेंडेंट रहे। आप ये नहीं कि आप उसको बायस ला रहे हो, उसको खुद को लग रहा है इंडिपेंडेंट ऑडिटर को, कंपलसरी नहीं होता, सही बात बताऊं तो कंपलसरी नहीं होता, पर ऐसा होना चाहिए। अपन आइडियल सिचुएशन से डील कर रहे हैं अभी अपन, कि ऐसा होना चाहिए कि वो इंडिपेंडेंट हो। जैसे अपन ने इंडिपेंडेंट ऑडिटर अपन ने पढ़ा था स्टैट्यूटरी ऑडिट के केस के अंदर, स्टैट्यूटरी ऑडिटर को इंडिपेंडेंट होना चाहिए। वैसे सेम यहाँ पे भी ऐसा है कि इसको भी इंडिपेंडेंट होना चाहिए, तो फ्री होना चाहिए हर एक अनड्यू इन्फ्लुएंस से। प्लस इंडिपेंडेंस इंटरनल ऑडिट ऐसे फंक्शन होल, जो भी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर पूरा अपन ने फंक्शन बना रखा है ना, पूरा होल पूरा इंडिपेंडेंट होना चाहिए, वो किसको रिपोर्ट करेगा, क्या करेगा, सब कुछ तय होना चाहिए। चीफ इंटरनल ऑडिटर के पास पूरी पावर होनी चाहिए काम करने की, वरना वो इंडिपेंडेंट ही नहीं है, वो किसी पर डिपेंडेंट है, उसको डिसीजन ले ही नहीं पाएगा वो। तो चीफ इंटरनल ऑडिटर के पास पूरी पावर होनी चाहिए, वो इंडिपेंडेंट होना चाहिए पूरा पूरा। इंटीग्रिटी मतलब अपन ने पढ़ा हुआ है भाई, ऑनेस्ट एंड ट्रूथफुल होना चाहिए भी चाहिए, कभी रिश्वत वगैरह नहीं ले, कभी भी गलत रिपोर्ट के साथ एसोसिएट ना हो, जो सच है वो ऑनेस्टली बोल दे, ऑनेस्ट एंड ट्रूथफुल होना चाहिए हाई इंटीग्रिटी के साथ। फेयर होना चाहिए हर डीलिंग के अंदर, रिश्वत वगैरह नहीं लेना चाहिए, पर्सनल बेनिफिट के लिए कोई भी ऐसा काम ना करे।
ऑब्जेक्टिविटी भाई वही सेम, किसी के बायस में आके काम नहीं करेगा, यार मैं इसके लिए बायस हूँ, ये वाला बंदा मेरे को अच्छे से रखता है तो इसके लिए मैं कोई गलती नहीं निकालूंगा, ऐसा बायसनेस नहीं रखना है, बायसनेस नहीं रखना है जब खास करके आपको कोई कंक्लूजन देना हो तो, ठीक है ना। तो Internal ऑडिटर को इंडिपेंडेंस, इंटीग्रिटी, ऑब्जेक्टिविटी होना चाहिए, इंडिपेंडेंट, इंटीग्रिटी, ऑब्जेक्टिविटी होना चाहिए। कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट अवॉइड करने के लिए ऐसा करो कि Internal ऑडिटर ना कोई भी एक्टिविटी जो खुद ने करी है, पहले काम Internal ऑडिटर ने खुद ने करा था, वो खुद का काम वो खुद रिव्यू नहीं करे, ऐसा ध्यान रखना। उसने अकाउंट्स पहले खुद ने बनाए थे पहले, अब ऐसा नहीं कि Internal ऑडिटर भी उसको ही रख लो वही रिव्यू करा, तो खुद के काम में कोई खुद गलती निकालेगा क्या कि मैंने गलत बना दिए थे, कोई नहीं निकालेगा, तो ऐसा ध्यान रखना। Internal ऑडिटर किसको रिपोर्ट करेगा, किसको रिपोर्ट करेगा? डायरेक्टली Internal ऑडिटर ऐसा रखो कि लिस्टेड कंपनी के केस के अंदर डायरेक्ट टीसीडब्ल्यूजी को रिपोर्ट करे, डायरेक्ट सबसे ऊपर कंपनी के सबसे ऊपर के पप्पा, तो उसमें टीसीडब्ल्यूजी में जैसे ऑडिट कमेटी आ सकती है। और लिस्टेड के अलावा अगर दूसरी कोई कंपनी है तो उसमें सीईओ सीएफओ को रिपोर्ट करे, सीईओ सीएफओ को रिपोर्ट करे। और बाकी उसके अलावा अगर बाकी आप देखो कि कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट जहां भी आ रहा है वहां पे करेक्टिव एक्शन ले लो, ठीक है। तो जनरली Internal ऑडिटर तो यहाँ पे एक कहता है कि हमेशा जब Internal ऑडिटर किसको, कोई भी बंदा किसको रिपोर्ट करता है ना, तो दो तरह की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है हमेशा। एक तो एडमिनिस्ट्रेटिव, यहाँ पे ये पूछा है कि किसको रिपोर्टिंग स्ट्रक्चर क्या होना चाहिए चीफ Internal ऑडिटर का, जो चीफ Internal ऑडिटर आपकी ऑर्गेनाइजेशन में किसको रिपोर्ट करे, कुछ भी अगर उसको फाइंडिंग वगैरह मिली या कुछ भी मिला तो किसको रिपोर्ट करे। तो जब भी ऐसा होता है ना तो भाई चीफ Internal ऑडिटर को ना जनरली हमेशा कोई भी ऑर्गेनाइजेशन हो सब में एक एडमिनिस्ट्रेटिव रिपोर्टिंग होती है और एक और फंक्शनल रिपोर्टिंग होती है हर बंदे की। ये कोई भी बंदा है उसको दो जनों को रिपोर्ट करना पड़ेगा। एडमिनिस्ट्रेटिव रिपोर्टिंग जो केवल एडमिन पर्पस के लिए डे टू डे लाइफ के अंदर एक बार उसको बता दूं, इन्फॉर्म कर दूं कि ऐसा चल रहा है, बाकी ऐसा कोई रिपोर्टिंग की रिस्पॉन्सिबिलिटी उसमें नहीं, उसको बताने के लिए। और एक होता है जो मेन बंदा जिसको रिपोर्टिंग करना होता है, वो रिपोर्टिंग रिस्पॉन्सिबिलिटी असली में किसके ऊपर, तो एडमिनिस्ट्रेटिव रिपोर्टिंग किसकी होगी और असली में reporting responsibility functional reporting, sorry functional reporting किसकी होगी, फंक्शनल रिपोर्टिंग, ठीक है। तो अब ये अपन यही पढ़ रहे हैं, ये अपन ये है कि फंक्शनल रिपोर्टिंग किसको होगी, एडमिनिस्ट्रेटिव रिपोर्टिंग किसकी होगी, तो वो पढ़ रहे हैं। तो जनरली रिपोर्टिंग उसको board of director, audit committee, managing director, CEO, CFO जो अपन ने पढ़ा नहीं है, इसको डिटेल के अंदर लिखा हुआ है, इनको होनी चाहिए। यहाँ पे बता रखा है डेफिनेशन, Internal ऑडिट की डेफिनेशन क्या होती है। Internal ऑडिटर फ्री होना चाहिए, किसी भी अनड्यू इन्फ्लुएंस से फ्री होना चाहिए। चीफ Internal ऑडिटर इंडिपेंडेंट होना चाहिए, वो audit committee board of director को रिपोर्ट करेगा, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर पर एडमिनिस्ट्रेटिवली वो सीईओ और एमडी को रिपोर्ट कर देगा, एडमिनिस्ट्रेटिव सीईओ और एमडी को रिपोर्ट कर देगा। तो सीईओ, सीएफओ, एमडी, ये अदर के अंदर तुम समझ लो कि ये एडमिनिस्ट्रेटिव रिपोर्टिंग में आ गया और ये हो गया फंक्शनल रिपोर्टिंग में, टीसीडब्ल्यूजी ऑडिट कमेटी वगैरह, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स, ठीक है सर। तो एडमिनिस्ट्रेटिव इनको रिपोर्ट करेगा और, और एक फंक्शनल इनको रिपोर्ट करेगा। Quality of internal auditor, internal auditor अगर आप कोई भी अपॉइंट कर रहे हो उसमें क्या क्वालिटी होनी चाहिए, हर किसी को Internal ऑडिटर तो अपॉइंट नहीं कर सकते ना, तो Internal ऑडिटर में क्या क्या क्वालिटी होनी चाहिए। भाई मैंने कहा केवल वो बुक्स ऑफ अकाउंट्स वगैरह चेक नहीं करेगा, उसको बहुत चीजें बियॉन्ड बुक्स ऑफ अकाउंट जाना पड़ेगा, उसको सब चीजों की नॉलेज होनी चाहिए, books of accounts, internal control, law and regulation, उसको लोगों से कैसे डील करना है वो सब कुछ आना चाहिए, सब चीजें अकाउंटिंग वगैरह, सिस्टम सॉफ्टवेयर सब कुछ होना चाहिए, लोगों के साथ फेयर डीलिंग करे, इंडिपेंडेंट रहे, सब कुछ।
तो वो एक्सपर्टाइज होना चाहिए, फाइनेंशियल कंट्रोल और अकाउंटिंग कंट्रोल दोनों कंट्रोल चेक करेगा सारे के सारे। अकाउंटिंग और फाइनेंशियल में भी उसको एक्सपर्टाइज होनी चाहिए। ऑपरेशनल चीज़ें भी वो चेक करेगा तो ऑपरेशनल कंट्रोल भी उसको चेक करने पड़ेंगे। Law, taxation, cost of account सबकी नॉलेज होनी चाहिए। पीपल से अच्छे से डील कर सके कि अच्छा पीपल से अच्छे से बातचीत करके इन्फॉर्मेशन निकाल सके, वो कॉन्फिडेंशियलिटी उसको मेंटेन करनी है। तो सब अच्छी अच्छी क्वालिटी यहाँ पे डाल देना। Who define the objective of internal audit? Internal audit का क्या ऑब्जेक्टिव होता है, कौन डिफाइन करता है? जो कंपनी, मतलब कि क्या Internal audit से आपको अचीव क्या करना चाहते हो आप, तो जिस कंपनी में सेक्शन 138 लगता है, मतलब जिसमें कंपलसरी कंपलसरी Internal audit करानी है, तो उसमें ऑब्जेक्टिव कौन डिसाइड करेगा कि Internal audit से फाइनल आउटकम क्या चाहिए अपन को, वो डिसाइड करेगा ऑडिट कमेटी या फिर बोर्ड, ऑडिट कमेटी या फिर बोर्ड इन कंजंक्शन विद, मतलब किसके साथ मिलके, मैनेजमेंट और चीफ Internal ऑडिटर, इनके साथ मिलके ऑडिट कमेटी या फिर बोर्ड डिसाइड करेगा। किसके साथ? ऑडिट कमेटी और बोर्ड मिलके मैनेजमेंट चीफ Internal ऑडिटर के साथ डिसाइड करेगा कि क्या ऑब्जेक्टिव है, क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है Internal ऑडिटर की। और बाकी ऑर्गेनाइजेशन में जो भी अपॉइंट कर रहा है, जो भी अपॉइंट कर रहा है, ओनर, प्रमोटर वगैरह जो भी कर रहा है अपॉइंट, वो बता देगा कि तेरी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी और मेरे को फाइनल आउटकम इस तरीके का चाहिए कि तू फ्रॉड है या नहीं है, अकाउंटिंग सही हो रही है नहीं हो रही, ऑपरेशन सही चल रहा है नहीं चल रहा, ये हमको फाइनली रिपोर्ट करके दे देना भाई। अब ये S I A standard on internal audit 210, ऐसे सारे एस आई ए नहीं है अपने कोर्स में, बस कुछ कुछ का कुछ कुछ पोर्शन दे रखा है बस, बाकी नहीं है अपने कोर्स के अंदर। तो रिकमेंडेटरी होता है, पर बता रखा है कि मैनेज कैसे करना है Internal audit फंक्शन को अंदर। तो इसने दो चीजें, मतलब दो चीजें अपने कोर्स के अंदर डाली है कि जनरली आपको जब भी Internal audit फंक्शन में देना है तो आपको ऐसे ऐसे सारी चीजें प्लान करके ऐसी ऐसी एक्टिविटी आपको देखनी है, प्लानिंग कैसे करनी है, कैसे Internal audit करनी है, कुल मिला के वो देख रहा है कि ये ये आपको Internal ऑडिटर को करना है ये, ठीक है। और अकाउंटिंग फंक्शन और फाइनेंशियल रिकॉर्ड के लिए आपको क्या क्या करना है वो ये यहाँ पे दे रखा है कि इन इन चीजों के लिए ये करना है, इनके लिए करना है। तो जनरली आपको ये ये एक्टिविटी फॉलो करनी है Internal ऑडिटर को, जनरली ये चीजें तो करनी ही करनी है। प्लान करो, Internal ऑडिटर जब भी कुछ हो रहा है ना तो उसको पहले आपको Internal audit कोई भी मिली तो आप पहले एक प्लानिंग कर लो, पहले एक प्लानिंग कर लो कि आपको कौन कौन से स्टाफ और एक्सपर्ट की जरूरत है। पहले आप प्लान कर लो कौन कौन से स्टाफ और एक्सपर्ट की आपको जरूरत है, पहले आप प्लान करो कि आपको ये ये स्टाफ और एक्सपर्ट की जरूरत है, फिर उनके काम को मॉनिटर करो। पहले मैंने प्लान कर लिया इनको एक्सपर्ट, ये ये स्टाफ और एक्सपर्ट मुझे चाहिए Internal audit करने के पहले, फिर वो जो काम कर रहे हैं उनके काम को मैं मॉनिटर कर रहा हूँ, उनके काम को मैं मॉनिटर कर रहा हूँ। फिर सारे काम को मैंने रिपोर्ट कर दिया स्टेक होल्डर्स को, ताकि जो भी काम हुआ फाइनल आउटकम निकला ना, फाइनल आउटकम वो काम कर रहे हैं, मैंने उनको मॉनिटर करा, तो अब फाइनली मैंने जो भी बंदा, जो भी मेरा आउटकम निकला वो मैंने स्टेक होल्डर को रिपोर्ट कर दिया, मैंने मेरी रिपोर्टिंग कर दी। और अब मैं बोलूंगा भाई तुम तुम्हारी क्वालिटी इंप्रूव करो, मेरे को बहुत गलतियां निकली है, मैं तुम तुम्हारी क्वालिटी इंप्रूव करो, मेरे को बहुत गलतियां निकली है इस बार, मैंने बहुत गलतियां ढूंढ ली है इस बार हमारे बंदों ने। तो मैं कभी Internal audit करने जाऊंगा तो मुझे क्या करना है, मैं प्लान करूंगा, पहले मैं प्लान करूंगा कि मेरे को कौन कौन से एक्सपर्ट, कौन कौन से स्टाफ की जरूरत है। मैं पहले प्लान करूंगा कि मेरे को कौन कौन से एक्सपर्ट और कौन कौन से स्टाफ की जरूरत है। उसके बाद वो जो काम करेंगे उनको मॉनिटर करूंगा, वो काम करेंगे उनको मॉनिटर करूंगा। फिर मेरे को जो भी काम करने के बाद जो भी रिजल्ट वगैरह आया वो रिपोर्ट कर दूंगा स्टेक होल्डर्स को, रिपोर्ट करूंगा स्टेक होल्डर्स जो भी उनके स्टेक होल्डर्स को रिपोर्ट करूंगा। फिर भाई तुम्हारी क्वालिटी इंप्रूव करो, तो एक तो मैं प्लान करूंगा मेरे को कौन कौन से स्टाफ चाहिए, कौन से एक्सपर्ट चाहिए, ये फिर उनको मॉनिटर करूंगा जो भी काम करेंगे, फाइनली स्टेक होल्डर को सबको रिपोर्ट कर दूंगा, उनको बोलूंगा तुम्हारी क्वालिटी इंप्रूव करो। ये मैंने केवल याद कराने के लिए दिया। इनका मतलब क्या है, वो मतलब ऐसे लगभग लगभग यही है कि ना मेरे को जो भी प्लानिंग, स्कोप, मेथोडोलॉजी, कैसे काम करना है, क्या स्कोप रखना है, क्या मेथड करना है Internal audit करने के लिए, वो मैं डिसाइड यहाँ पे कर लूंगा। कौन कौन सा मुझे स्टाफ चाहिए, उनको कौन कौन सी ट्रेनिंग वगैरह देनी है टाइम टू टाइम पे, Internal ऑडिटर को मुझे वो भी देना देखना पड़ेगा। क्या मुझे कोई एक्सटर्नल एक्सपर्ट रखना है क्या, किसी काम मेरे को नहीं आता वैल्यूएशन वगैरह का, मुझे कोई एक्सटर्नल एक्सपर्ट रखना पड़ेगा क्या। फिर मैं ना टाइमली पूरे असाइनमेंट को मॉनिटर करता रहूंगा कि सब कुछ सही हो रहा है ना, जैसा मैंने प्लानिंग करी थी वैसा ही एग्जीक्यूट हो रहा है, वो सब सही हो रहा है ना। फिर मैं सारे स्टेक होल्डर से कम्युनिकेट करूंगा, उनसे पूछूंगा, उनकी प्रोसेस को देखूंगा कि उनके ऑब्जेक्टिव सारे अचीव हो रहे नहीं हो रहे, उनके से भी रिपोर्टिंग करूंगा, सब चीज़ें करूंगा, स्टेक होल्डर्स के साथ पूरी कम्युनिकेशन करूंगा। प्लस मेरे को क्वालिटी इवेल्युएट भी करनी है कि जो भी आपने कोई आ, कोई भी प्रोग्राम लगा रखा है, मतलब कोई भी ऐसी सिस्टम लगा रखा है कि आपकी क्वालिटी इंप्रूव है, कंपनी में कोई भी प्रोग्राम लगा रखा है कि इससे हमारी क्वालिटी इंप्रूव होगी, तो क्वालिटी असली में इंप्रूव हो रही है नहीं हो रही है, तो क्वालिटी भी इवेल्युएट करूंगा मैं। और अगर कहीं पे भी ऐसा लगा कि तुमको क्वालिटी इंप्रूव करने के लिए कुछ सजेशन हो तो मैं सजेशन भी तुमको दे दूंगा। ठीक है सर, तो ये क्रिटिकल इसको ये एक्टिविटी फॉलो करनी है। और अकाउंटिंग और फाइनेंशियल रिकॉर्ड के लिए इसको क्या क्या चीज चेक करनी है, क्या भाई अकाउंटिंग और फाइनेंशियल रिकॉर्ड के लिए इसको क्या क्या चीजें चेक करनी है भाई। अकाउंटिंग फाइनेंशियल रिकॉर्ड के लिए भाई उसको कुछ नहीं, बहुत ईजी है। इंडिपेंडेंट, तीन पॉइंट स्टार्टिंग होगा इंडिपेंडेंटली। ये इंडिपेंडेंट का मतलब है कि मैं अकाउंटिंग और फाइनेंशियल रिकॉर्ड मतलब ऐसा नहीं Internal ऑडिटर, ऐसा नहीं कि Internal ऑडिटर या अकाउंटेंट है वही चेकिंग कर रहा है, उसको एग्जीक्यूटिव फंक्शन से दूर रखो। मतलब ऐसा नहीं उसको केवल ऑडिट का काम करो, वो केवल ओवरव्यू करेगा। तुम उसको ये नहीं बोल सकते यार तू यहाँ पे फ्री तो बैठा है तो एक काम कर, मेरा काम कर दे इंटरनल, तू मेरा अकाउंटिंग कर दे, वो कर दे। उसको वो ऐसा आपका डे टू डे ऑपरेशन में इन्वॉल्व नहीं होगा, मतलब काम करने के लिए वो केवल रिव्यू करेगा, केवल रिव्यू वो करेगा, केवल रिव्यू। तो वो इंडिपेंडेंट रहेगा, खुद काम करने नहीं बैठेगा, कोई भी कोई भी एग्जीक्यूटिव काम खुद वो नहीं करेगा, तो वो इंडिपेंडेंट रहेगा। तीन काम तीनों वो इंडिपेंडेंट करके इंटरनल इंडिपेंडेंट रह के इंटरनल कंट्रोल को इवेल्युएट करेगा, इंडिपेंडेंट रह के इंटरनल कंट्रोल को इवेल्युएट करेगा। कोई भी डेफिशिएंसी मिली, अगर उसको कोई भी डेफिशिएंसी मिली तो मैनेजमेंट को बताएगा, कोई भी डेफिशिएंसी मिली तो मैनेजमेंट को बताएगा। ये ट्रिक यहाँ पे लिख रखी है मैंने। वो इंडिपेंडेंट रह के इंटरनल कंट्रोल को इवेल्युएट करेगा, चेक करेगा इंटरनल कंट्रोल। मैं इंडिपेंडेंट मैं इंडिपेंडेंट रह के सारे इंटरनल कंट्रोल को चेक करूंगा। कोई भी डेफिशिएंसी मिली मुझे, कोई भी डेफिशिएंसी मिली तो मैं मैनेजमेंट को बताऊंगा, कोई भी डेफिशिएंसी मिली तो मैं मैनेजमेंट को बताऊंगा भाई। मैं इंडिपेंडेंट रहूंगा अकाउंटिंग स्टाफ से, मैं ये नहीं कि अकाउंटिंग स्टाफ मैं खुद ही अकाउंटिंग स्टाफ हूं, मैं खुद अकाउंटिंग कर रहा हूं, ऐसा उनसे इंडिपेंडेंट रहूंगा मैं, ऐसा नहीं। मैं अपना इंडिपेंडेंट स्टेटस बना के रखूंगा, इंडिपेंडेंट रहूंगा अकाउंटिंग स्टाफ से, मैं इंडिपेंडेंट स्टेटस अपना अलग से बना के रखूंगा। कोई भी एग्जीक्यूटिव फंक्शन को मैं खुद काम करने नहीं लग जाऊंगा, खुद ही काम कर रहा हूं मैं कोई सा एग्जीक्यूटिव फंक्शन मैं खुद काम नहीं करूंगा, मेरे को रिव्यू का काम है। तो अकाउंटिंग स्टाफ से भी दूर रहूंगा, एग्जीक्यूटिव फंक्शन से भी दूर रहूंगा, प्लस मैं इंडिपेंडेंट अपना स्टेटस मेंटेन करूंगा। तो तीन पॉइंट हो गए इंडिपेंडेंट। मैं इंडिपेंडेंटली इंटरनल कंट्रोल को में से डेफिशिएंसी ढूंढूंगा। इंटरनल कंट्रोल मैं देखूंगा कि एडिक्वेट इंटरनल कंट्रोल मेंटेन करा नहीं करा, उसका कंटिन्यूस एग्जामिनेशन करूंगा कि इंटरनल कंट्रोल सब कुछ सही चल रहा नहीं चल रहा। कोई भी डेफिशिएंसी मिली तो मैनेजमेंट को रिपोर्ट करूंगा।
तो अगर कोई भी, मैं ना सारी पॉलिसीज देखूंगा मैनेजमेंट वगैरह की, कि जो मैनेजमेंट ने जो भी पॉलिसीज वगैरह जो भी लगा रखा है, तो क्या उसमें कोई डेफिशिएंसी है क्या, कोई भी डेफिशिएंसी है क्या, कोई भी डेफिशिएंसी है क्या, मैं देखूंगा कि किस किस को करेक्शन चाहिए, मैं वो डेफिशिएंसी देखूंगा। तो इंटरनल कंट्रोल में कोई भी डेफिशिएंसी मिली तो मैनेजमेंट को बता दूंगा, मैनेजमेंट को बता दूंगा। मैं हमेशा मैनेजमेंट के साथ क्लोजली एसोसिएट रहूंगा कि ताकि मैं खुद की भी नॉलेज बढ़ा रखूं कि मैनेजमेंट क्या क्या फंक्शन वगैरह ला रही है, और मुझे कुछ ऑर्गेनाइजेशन के बारे में मैनेजमेंट को कुछ बताना है तो मैं मैनेजमेंट को भी बता सकूं। तो आपस में हम नॉलेज को अप टू डेट रखेंगे, अपनी नॉलेज को अपडेट रखूंगा। मैं मैनेजमेंट को बता दूंगा, मतलब मैनेजमेंट के साथ अपनी नॉलेज अप टू डेट रखूंगा। मैनेजमेंट को भी बता दूंगा कि तेरी ये ये गलतियां है, ये ये तेरी ऑर्गेनाइजेशन में चल रहा है, ठीक है ना। तो मैंने कहा अपडेट करा दूंगा। तो मैं इंडिपेंडेंट रहूंगा। तीन पॉइंट ये हो गए। इंटरनल कंट्रोल को डेफिनेशन ढूंढूंगा, इंटरनल कंट्रोल को भी डेफिशिएंसी मिली तो मैनेजमेंट को बता दूंगा। Management and keep knowledge up to date, management के साथ क्लोजली एसोसिएट रखें, उनकी नॉलेज अप टू डेट रखूं। इंटरनल ऑडिटर है ना, उसको बोल दिया कि तू मैनेज कर ले हमारे कंप्लायंस की, मतलब रेगुलेटर के साथ तू ही डील कर ले, हमारे रिटर्न्स वगैरह तू फाइल कर दे, ईपीएफ टैक्सेशन वगैरह के इस तरह के तू कंप्लायंस तू ही कर दे हमारे। तो भाई वो एग्जीक्यूटिव फंक्शन में इन्वॉल्व नहीं हो सकता है ना, अपने पढ़ा तो सही, वो इंडिपेंडेंट रहेगा, वो कंप्लायंस मेंबर को खुद मैनेज नहीं कर सकता, वो इंडिपेंडेंट है, ठीक है ना, वो ऑपरेशनल अपॉर्चुनिटी नहीं ले सकता, ऑपरेशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी खुद पे नहीं ले सकता। पांच स्टेप जो तुमको इंटरनल ऑडिट एंगेजमेंट करते हुए करने हैं, बहुत बेसिक स्टेप है, बहुत बेसिक स्टेप है। क्या अप्रोच तुमको फॉलो करना है इंटरनल ऑडिट फॉलो करते हो कि तुम गैप ढूंढ पाओ कोई भी, तुमको क्या स्टेप्स फॉलो करने हैं भाई, पांच स्टेप है इसके अंदर, कोई कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। पहले अंडर कहीं पे भी ऑडिट करने जा रहा हूँ भाई, बहुत बेसिक चीज है। सबसे पहले मैं अंडरस्टैंड लूंगा, एंटिटी को समझूंगा, रिलायंस की करने जा रहा हूँ, टेलीकॉम की करने जा रहा हूँ, एग्रीकल्चर की कर रहा हूँ, पहले मैं इंडस्ट्री को समझूंगा, समझ समझ लिया, अब मैं उस हिसाब से प्लानिंग बनाऊंगा, मैं उस हिसाब से प्लानिंग बनाऊंगा। पहले मैं अंडर नॉलेज लूंगा, उसकी नॉलेज लूंगा बिजनेस उसके एनवायरमेंट की, फिर उस हिसाब से मैं ऑडिट की प्लानिंग करूंगा, उस हिसाब से ऑडिट की प्लानिंग करूंगा। अब प्लानिंग करने के बाद सारे एविडेंस गैदर करूंगा, सारे एविडेंस गैदर करूंगा, गैदर करूंगा इन्फॉर्मेशन, सारे एविडेंस गैदर करूंगा। एविडेंस गैदर करने के बाद उसको चेक करूंगा, उसको चेक करूंगा, एविडेंस गैदर कर लिया, उसको चेक करूंगा, ऑडिट के चेक परफॉर्म करूंगा, फाइनली रिपोर्टिंग करूंगा, फाइनल रिपोर्टिंग। बहुत बेसिक हो गया ना, इसमें क्या याद कराना, पूरा प्रोसेस है। कोई भी नॉर्मल इंटरनल ऑडिट करने जाएगा, पहले मैं पूरी की पूरी एंटिटी समझूंगा, रिलायंस है ये इसमें डील करती है, टेलीकॉम में, एग्रीकल्चर में, रिफाइनरी में, फलाना जो भी वो देखूंगा, हाँ उसको मैंने अंडरस्टैंड कर लिया। उसके बाद मैं प्लानिंग करूंगा कि इसकी मेरे को ऐसे ऐसे प्लानिंग करके मैं प्लानिंग करूंगा, फिर उसके बाद सारे इन्फॉर्मेशन गैदर करके उसको चेक करूंगा, सारी इन्फॉर्मेशन गैदर करा, उसको चेक करा, फाइनली रिपोर्टिंग कर दूंगा, ठीक है ना। तो प्लानिंग करते हुए मुझे ना प्लानिंग जो भी मैं कर रहा हूँ वो प्लानिंग ऑडिट कमेटी और बोर्ड ऑफ डायरेक्टर से अप्रूव होनी चाहिए, और वो ऑडिट प्लानिंग मैं केएमपी को बता दूंगा कि मेरी ये प्लानिंग है, ऐसे मैं ऑडिट करने वाला हूँ। ये केवल इंटरनल ऑडिट के अंदर बोल रहा हूँ मैं, ना, एक्सटर्नल ऑडिट में मत चले जाना। फिर मैं सारी इन्फॉर्मेशन गैदर करा, ऑडिट के चेक करूंगा, इन्फॉर्मेशन गैदर करके मैं ऑडिट के चेक करूंगा। ऑडिट के चेक जो मैंने पढ़े थे ना वैसे स्टैट्यूटरी ऑडिट के अंदर एनालिटिकल प्रोसीजर, सैम्पलिंग, फलाना डीगरा, एडिक्वेट डॉक्यूमेंटेशन मेंटेन, ये सब वो लगाएगा, ये सब वो लगाएगा। इनके लिए एस आई ए है जो अपने कोर्स में नहीं है।
फिर मैं रिपोर्टिंग कर दूंगा, फिर मैं फाइनल रिपोर्टिंग कर दूंगा। पर हमेशा रिपोर्टिंग में ध्यान रखना, तुम फाइनल रिपोर्ट इशू करने के पहले एक ड्राफ्ट रिपोर्ट, हमेशा एक ड्राफ्ट रिपोर्ट उसको दे देना ऑडिटी को, रिलायंस लिमिटेड को, कि मैं ड्राफ्ट दे रहा हूँ, मेरी ये ये फाइंडिंग है, तुझे मेरे कोई कमेंट देने हैं, सजेशन देना है मेरी रिपोर्ट में तो बता दे, मैं वो चेंज करके या तेरा जो भी तेरा जो व्यू है वो ऑब्जर्वेशन डाल के फिर रिपोर्ट इशू करूंगा। पहले हमेशा ड्राफ्ट देना, ठीक है ना। और फिर मैं रिकमेंडेशन भी दूंगा कि कैसे तू तेरी गलतियों की सुधार सकता है, तू कैसे इंप्रूव कर सकता है। एक ना फॉलो अप रिपोर्ट भी होती है, वो नीचे आएगी, फॉलो अप रिपोर्ट चलो नीचे आएगी, वहाँ पढ़ा दूंगा मैं तुमको। हम्म अब रिपोर्ट कैसे बनानी है, अभी मैंने कहा ऑडिट कैसे करनी है, अब ये रिपोर्ट पढ़ाना, रिपोर्ट कैसे बनानी है। एक तो भाई ध्यान रखना, कोई भी ऐसा एक्चुअल या फिर सस्पेक्टेड फ्रॉड आ जाए, कोई भयंकर अपने ध्यान में एकदम से फ्रॉड आ जाए कि इस ऑर्गेनाइजेशन में फ्रॉड हो रहा है, या फिर कोई मिस अप्रोप्रिएशन ऑफ असेट हो, तो, तो इमीडिएटली इमीडिएटली मैनेजमेंट को बता दो। ऑडिट रिपोर्ट वगैरह बनाने का इंतजाम मत करो, फटाफट से इमीडिएटली मैनेजमेंट को बता दो जैसे बताना हो आप। अब बाकी Internal रिपोर्ट आपको कैसे कैसे शॉर्ट नोट लिखो, Internal रिपोर्ट पे आपको क्या क्या है। Internal रिपोर्ट दो तरह की हो सकती है, एक तो आप जो पूरा असाइनमेंट कंप्लीट हो जाए जनरली ईयर एंड के बाद, तब वो एक रिपोर्ट इशू कर दो, और एक आप बीच बीच में क्वार्टरली, मंथली, सिक्स ईयरली जो जो भी अपडेट होता जा रहा है कि हाँ अभी मैंने इतनी ऑडिट कर ली, इतनी कर ली है, ये फाइंडिंग है, बार बार आप वो इशू करते जा रहे हो। तो जो आप दोनों करो, दोनों बना सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, दोनों बना देना, ईयर एंड पे फाइनल दे देना, उसके पहले इंटरिम रिपोर्ट दे देना। पर जो S I A three seventy deal करता है ना, S I A three seventy वो केवल डील करता है जो फाइनल रिपोर्ट बनती है at the end of particular assignment, वो उसी पे डील करता है। बाकी जब पीरियोडिक बेसिस पे कोई भी बना रहे हो ना, उसको एस आई ए डील नहीं करता। S I A deal with the only जो फर्स्ट टाइप की रिपोर्ट है उसी पे, इस पे नहीं करता। जो फर्स्ट रिपोर्ट जो एक बार पूरी बड़ी बन जाएगी रिपोर्ट, उसी पे डील करेगा फाइनल रिपोर्ट। अब क्या एलिमेंट होने चाहिए और ये क्या कंटेंट एंड फॉर्म, दोनों अलग अलग है भाई, ध्यान रखना। ये एलिमेंट्स है और ये कंटेंट एंड फॉर्म की जनरली क्या होने चाहिए ऑडिट रिपोर्ट के अंदर। तो एलिमेंट क्या होने चाहिए, हर एक ऑडिट पढ़ाते हुए मैं तुमको हर एक चैप्टर में बोला हूँ कि जब भी ज़्यादा रिपोर्ट आती है ना, रिपोर्ट के नाम पे तुमको आ जानी चाहिए। हर रिपोर्ट के अंदर स्टार्टिंग यहाँ से ही होगी कि मेरा इस असाइनमेंट करने का टर्म, स्कोप, ऑब्जेक्टिव, लिमिटेशन वगैरह फलाना वगैरह क्या था। फिर बेसिक चीजें कि क्या फाइंडिंग है, क्या सजेशन है, फलाना डिगरा, वो सब दे दो। हर एक के अंदर बहुत बेसिक चीजें होती है। सबसे पहले मैं लिखूंगा कि मेरा असाइनमेंट करने का क्या स्कोप, ऑब्जेक्टिव, लिमिटेशन वगैरह क्या क्या था, स्कोप, ऑब्जेक्टिव, अप्रोच, लिमिटेशन क्या क्या था, मुझे वो लिखना पड़ेगा। फिर मैं बता दूंगा कि मैंने ऑडिट एस आई ए लगा के करी है, स्टैंडर्ड और इंटरनल लगा के करी। अब मेरे ये ऑब्जर्वेशन थे, ये ऑब्जर्वेशन थे, ये करेक्टिव एक्शन उसको लेने हैं मैनेजमेंट को, मेरे ये ऑब्जर्वेशन थे और ये एक्शन उसको लेने हैं मैनेजमेंट को, ये एक्शन लेने हैं, मेरे ये ऑब्जर्वेशन से और ये मैनेजमेंट को एक्शन लेने हैं। प्लस एक लास्ट वाला पॉइंट थोड़ा अलग है कि नेचर ऑफ अश्योरेंस अगर आपको ऐसा दे रहे हो तो बता दो कि आप रीजनेबल अश्योरेंस दे रहे हो, एब्सोल्यूट अश्योरेंस दे रहे हो, नेगेटिव अश्योरेंस दे रहे हो। अगर ऐसा कुछ भी टर्म्स ऑफ एंगेजमेंट में था कि आपको ये टाइप का अश्योरेंस देना है तो वो आप यहाँ पे बता देना, ठीक है। तो सबसे पहले स्टार्टिंग में वही बेसिक सा एक सब में देना है कि आप जो ऑडिट करने जा रहे हो, फाइनल रिपोर्ट बना रहे हो, तो यूजर को बताओ कि मैं ये ऑडिट के अंदर मेरा क्या स्कोप था, क्या टर्म्स था, क्या ऑब्जेक्टिव था, क्या लिमिटेशन थी, वो एक बेसिक पॉइंट हो गया। और बता दो कि मैं ऐसा ये के अकॉर्डिंग ऑडिट कर रहा हूँ, मैं ऐसा के अकॉर्डिंग ऑडिट कर रहा हूँ, फिर मेरी क्या ऑब्जर्वेशन थी और क्या क्या मैनेजमेंट को उस पर ऑप्शन लेने हैं, तो मेरी समरी ऑफ की ऑब्जर्वेशन और क्या उसको करेक्टिव एक्शन लेने हैं मैनेजमेंट को, और कोई भी नेचर ऑफ एश्योरेंस दे रहा हूँ।
ठीक है। अब कंटेंट एंड फॉर्म, एग्जैक्ट क्या कंटेंट, एग्जैक्ट क्या क्या आना चाहिए और क्या फॉर्मेट होना चाहिए, ऐसा कोई भी फॉर्मेट उन्होंने आईसीएआई ने नहीं बताया, सब अपनी जजमेंट के हिसाब से बना सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। पर वही अपने बात हुई थी, फाइनल रिपोर्ट देने के पहले रिटर्न ड्राफ्ट जरूर शेयर कर देना, फाइनल रिपोर्ट देने के पहले रिटर्न ड्राफ्ट शेयर करना कंपलसरी है यहाँ पे। तो बाकी आप जनरली ये ये चीज़ें एक टिपिकल Internal audit रिपोर्ट के अंदर ये ये चीज़ें होती है, टर्म्स, स्कोप, ऑब्जेक्टिव, फलाने का तो सब में होना ही होना है। फिर क्या ऑब्जर्वेशन थी, क्या उसको एक्शन लेने हैं, वो सब चीज़ें वो ही है, वही बेसिक चीज़ है कि भाई देखो क्या है, स्कोप और पीरियड तो देना ही देना है कि मेरा Internal audit के अंदर ये ये स्कोप था, मैंने ये असेट चेक करी, लाइबिलिटी चेक करी, क्या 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 चेक करी, स्कोप ये था, कितने पीरियड की चेक करी, तो ये भी स्कोप में ही आ गया कि इतना, इतना स्कोप था, इतने पीरियड तक का कि इस साल का चेक करा, इस साल का चेक करा, क्या चेक करा। फिर मेरी समरी क्या है, हाँ जी, तो अपन जो ऑडिट रिपोर्ट बनाते हैं जनरली ऊपर वही कि क्या स्कोप है, समरी मतलब कि मेरी फाइनल समरी क्या हुई, उसके अंदर मेरी फाइंडिंग समरी, मेरी पहले एक नॉर्मल समरी, फिर उसका समरी ऑफ फाइंडिंग, मैंने क्या क्या ढूंढा, ये भी समरी हो गई, ये भी समरी हो गई फाइंडिंग की, फिर ये तो फाइंडिंग की समरी थी, अब डिटेल के अंदर ऑडिट फाइंडिंग, अब डिटेल के अंदर ऑडिट फाइंडिंग, ये इससे लिंक है, ये इससे लिंक है। देखो पहले मैंने नॉर्मल एग्जीक्यूटिव समरी दे दी एग्जीक्यूटिव के बारे वगैरह के अंदर, फिर उसके बाद मैंने फाइंडिंग की समरी दे दी और फाइंडिंग को डिटेल में दे दिया, फाइंडिंग की समरी दी, फाइंडिंग को डिटेल में दे दिया। फिर उसके बाद मैंने वही इशू बता दिए, उस फाइंडिंग को मैंने बता दिया कि ये इसका हाई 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 मतलब बहुत सीरियस है या फिर जल्दी सॉल्व करना है, कम सॉल्व करना है, कम सीरियस है, हाई मीडियम लो, मैंने उसको रेटिंग दे दी उसको। फिर मैंने बता दिया देखो क्या क्या इंप्रूव करना है, रिकमेंडेशन करना है और सामने वाले से क्या रिस्पॉन्स आया। मैंने उसको बताया देखो ये ये इंप्रूव करना है, फिर उसका मेरे पास क्या रिस्पॉन्स आया। मैंने देखो उसको बताया क्या क्या इंप्रूव करना है, रिकमेंडेशन दिया, उसका सामने वाले का क्या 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 रिस्पॉन्स आया। तो ये अपन को करना है। तो रिपोर्ट के अंदर क्या क्या लिखना है, ऊपर की कुछ चीजें तो भाई नॉर्मली है, वही मैंने बोला था स्कोप ऑब्जेक्टिव वगैरह फलाने वगैरह तो सब मैं हमेशा लिखते ही लिखते हैं, वो वाली चीज आ गई। स्कोप पीरियड और समरी, स्कोप पीरियड और एग्जीक्यूटिव समरी ये आ गई। अब इस समरी से समरी ऑफ फाइंडिंग की मैंने क्या क्या गलतियां निकाली, ये तो समरी थी फाइंडिंग की, अब उस फाइंडिंग को डिटेल में दो, ये तो समरी थी फाइंडिंग की, अब उस फाइंडिंग को डिटेल में दो। जो मैंने फाइंडिंग दी उसको हाई लो वगैरह में रेटिंग दे के दूंगा, हाई लो वगैरह रेटिंग करके दे दूंगा। फिर अब जो मैंने रेटिंग वगैरह करके दिया, मैं बोलूंगा कि भाई देखो ये ये तो फाइंडिंग थी, ये हाई लो वगैरह है, मैं मेरी रिकमेंडेशन दूंगा तेरे को ये ये चीजें करके ऐसे ऐसे इंप्रूव करना है, मैं मेरी रिकमेंडेशन दूंगा, मैं रिकमेंडेशन दूंगा और मैंने रिकमेंडेशन दी तो उसका सामने वाले का क्या रिस्पॉन्स आया, सामने वाले का क्या रिस्पॉन्स आया, ऐसे इसकी रिपोर्ट बना के। फॉलो अप, अब फॉलो अप के अंदर है कि अपन ने एक बार बोल दिया कि ये गलतियां है इसको करेक्ट करो, एक बार बोल दिया एक ऑडिट के अंदर करेक्ट करो, अब Internal audit का काम वहां पे खत्म नहीं हो गया, जब वो नेक्स्ट टाइम ऑडिट करने आएगा ना तो उसको फॉलो अप रिपोर्ट भी देनी होगी कि जो मैंने देखो पिछली बार गलतियां निकाल के दी थी तो वो सही कर रहा है नहीं कर रहा, तो उसको फॉलो अप रिपोर्ट भी बनानी पड़ेगी। उसको बोलते हैं एटीआर, एक्शन टेकन रिपोर्ट। जो पिछली बार की तो ऑडिट की गलतियां निकली थी ना, वो तूने सही करी नहीं करी, इंप्रूव करी नहीं करी, वो भी उसको बनानी पड़ेगी। प्रायर ऑडिट इशू को भी मॉनिटर करना पड़ेगा उसको, ठीक है ना, वो उसको मैनेजमेंट टीचर को बताने पड़ेंगे कि ये अभी तक पेंडिंग है, मैं पिछली बार बोल के गया तो भी सही नहीं हुआ। क्वेश्चन आया हुआ एस I T का रिपोर्टिंग जो टू स्टेज की बतानी है उसको कि क्या कंटेंट होना चाहिए, तो एक तो कंटेंट एंड फॉर्म जो अपन ने पढ़ा था ये वाला, और एक टू स्टेज वाला ये वाला, ये बताना एग्जाम के अंदर।
ये बोल रहा है कि ना पिछली बार मैंने कोई गलती निकाली थी, रिकमेंडेशन दी थी कुछ पिछली ऑडिट की, और उसको ना एरिया को अभी इमीडिएट एक्शन चाहिए, इमीडिएट बताना है, पर वो फिर भी तो अब इसके खिलाफ अपनी क्या रिक्वायरमेंट है। तो भाई अगर आपने पिछली बार कोई रिक्वायरमेंट आपने दे दी थी कि पिछली बार कोई गलती तो आपको एक्शन टेकन रिपोर्ट बार बार बना के देनी है। तो चीफ इंटरनल ऑडिटर को बनाना है कि पिछली बार का मॉनिटर करना है कि प्रायर इशू, जो प्रायर ऑडिट के इशू थे वो सॉल्व हुए या नहीं हुए हैं। तो एक्शन टेकन रिपोर्ट आपको पिछली बार की बनानी है। तो अब ये कैसे बनानी है, क्या क्या बनाना है एक्शन टेकन रिपोर्ट में, बहुत सिंपल है, केवल एक फ्लो ऑफ प्रोसेस देखते रहो। मेरे को बताना है कि पिछली बार पिछली बार की रिपोर्ट का मेरे को एक तो रेफरेंस देना है, मेरे को जो पिछली ऑडिट करी थी ना उसके रिपोर्ट का रेफरेंस देना है। मैंने रेफरेंस होगा कि ये ये गलती हमने निकाली थी और तूने एग्री भी करा था, और तूने एग्री भी करा था, उसको बोलूंगा देख तो ये गलती हमने निकाली, तूने एग्री भी करा था, तूने एग्री भी करा था कि एक्शन एग्री करे थे, कि मैनेजमेंट ने एक्शन एग्री करे थे कि हाँ भाई मैं इसको सही कर लूंगा, मैनेजमेंट एक्शन सही करे थे, तो तूने बोला था सही करा था, तो अभी क्या स्टेटस है, तूने सही करा नहीं करा, अभी क्या स्टेटस है, अभी क्या स्टेटस है कि तूने इंप्लीमेंट करा या नहीं करा है, इंप्लीमेंट करा, अच्छा नहीं करा, अभी तक नहीं करा तो क्या रिस्क है, अभी तक नहीं करा तो क्या रिस्क है भाई, पर ये तो बहुत टाइम पहले से बोला था, अभी तक तूने इंप्लीमेंट नहीं करा, अभी तक तूने इंप्लीमेंट नहीं करा, इमीडिएटली इंप्लीमेंट कर, इमीडिएटली इंप्लीमेंट कर, इमीडिएटली। बहुत एक फ्लो चल रहा है, फ्लो चल रहा है। पिछली बार का ऑडिट का रेफरेंस दो, पिछली बार का ऑडिट का रेफरेंस दो कि भाई reference to the previous audit जो मैंने दिया था, तूने एग्री भी करा था ना, तो इसको इतने टाइम लंबे तक तू सही कर देगा, इसको एक्शन एग्री करा था मैनेजमेंट ने कि इसको इतनी डेट तक सही कर देगा, तो भाई तू अब बता ना फिर तूने सही करा नहीं करा, तो एक्शन तूने इंप्लीमेंट करे या नहीं करे, उसके स्टेटस बता। वो बोला है कि नॉट इंप्लीमेंटेड, तो मेरी क्या रिस्क है अनइम्प्लीमेंटेड वालों से। तो अच्छा तो बोल रहे तो अभी तक तूने सही नहीं करा यार, तो बहुत पुरानी बात है, तो बहुत पुरानी बात है, लॉन्ग टाइम से पुरानी पड़ा, not implemented from a long period of time, भाई ये बहुत क्रिटिकल हो चुका है, अब बहुत क्रिटिकल हो चुका है, इसको इमीडिएटली सही कर, बहुत क्रिटिकल हो सकता है, इसको इमीडिएटली सही कर। तो ये मुझे चीज़ें बतानी है अपनी एक्शन टेकन रिपोर्ट के अंदर कि भाई क्या पिछली बार तय हुआ था, मैनेजमेंट ने कितना एग्री करा था, इंप्लीमेंट करा डेट तक करेगी और अभी तक इंप्लीमेंट हुआ या नहीं हुआ है, क्या रिस्क है नहीं इंप्लीमेंट हुआ था, कितनी गलतियाँ पुरानी अभी तक पड़ी हुई है, बहुत पुरानी वाली, लॉन्ग पीरियड वाली, और कोई भी ऐसी क्रिटिकल फाइंडिंग है जो इमीडिएट एक्शन आपको चाहिए। इंटरनल ऑडिटर एक्सटर्नल ऑडिटर का डिफरेंस भैया जी बहुत बेसिक है, वो स्टैट्यूटरी अपॉइंट करता है, ये वॉलंटरी भी होता है, ये वॉलंटरी होता है, इसको एक एफएस को चेक करना होता है, नॉन एफएस ऑपरेशनल चीज़ें भी चेक करेगा, इसको अपॉइंट शेयर होल्डर करते हैं, यहाँ पे मैनेजमेंट करता है, ये सब बहुत बेसिक बेसिक डिफरेंस है। ये एक इंडिपेंडेंट होता है, इंडिपेंडेंट बॉडी होती है एक्सटर्नल ऑडिटर की, पर ये तो विद इन एन ऑर्गेनाइजेशन ही होता है, विद इन एन ऑर्गेनाइजेशन ही एक इंटरनल डिपार्टमेंट आप बना देते हो। इसको केवल फाइनेंशियल स्टेटमेंट से मतलब है एक्यूरेसी, इसको ऑपरेशनल एफिशिएंसी से मतलब है। अपॉइंटमेंट कौन करता है, मेंबर अपॉइंट करते हैं, मतलब शेयर होल्डर, यहाँ पे मैनेजमेंट अपॉइंट करता है। इसके यूजर कौन होते हैं, जो अपॉइंट कर रहा है, मतलब स्टेक होल्डर जो भी है फलांडी ग्राफ हो, यहाँ पे केवल मैनेजमेंट को काम है, इंटरनल से केवल मैनेजमेंट को जनरली काम होता है। पीरियड ये एक बार होती है, एक्सटर्नल ऑडिट जनरल स्टैट्यूटरी पूरे साल भर की एक बार होती है। Internal audit time to time continuous चलती है, मंथली, क्वार्टरली, या हाफ ईयरली, हर बार मंथ टू मंथ करते आओ करते आओ करते आओ करते आओ, ये कंटिन्यूसली चलती है।
ओपिनियन क्या देना होता है कि financial statement truth and fair है, फाइनेंशियल ट्रूथ एंड फेयर है। यहाँ पे बोलना पड़ता है कि आपके इफेक्टिव है ऑपरेशनल एक्टिविटीज, जो भी आपका ऑपरेशन चल रहा है वो बिल्कुल इफेक्टिव चल रहा है, हर चीज को लेके, हर चीज को लेके बताना पड़ता है। स्टेटस ऑफ ऑडिटर, भाई यहाँ पे ना एम्प्लॉय भी हो सकता है, इंटरनल ऑडिटर तो एम्प्लॉय भी हो सकता है, पर यहाँ पे एम्प्लॉय नहीं हो सकता। बहुत बेसिक डिफरेंस है, नॉर्मल से ही याद हो जाएंगे तो। ऑडिट ट्रेल, ऑडिट ट्रेल वैसे तो मैंने तुमको पहले भी बहुत बार समझाया हुआ है ऑडिट ट्रेल क्या होता है भाई। ऑडिट ट्रेल अब नहीं होता आ, कि कोई जैसे टेली मान लो, एक टेली का सॉफ्टवेयर ले लो और टेली के अंदर आपने कोई भी एंट्री पास करी है, कोई भी एंट्री पास करी है, तो एंट्री कभी भी मॉडिफाई कर रहे हो, डिलीट कर रहे हो, तो कब किसने एंट्री पास करी है, किस बंदे ने कब उसको मॉडिफाई करा है, कब उसको वापस से मॉडिफाई करा है, कब उसको एडिट करा है, कब उसको डिलीट करा है, कब उसको वापस से रीपास करा है, उसी एंट्री को वापस रिवाइव करा है, तो कौन सा इंसान किसी भी डॉक्यूमेंट वगैरह को छेड़खानी कर रहा है अकाउंटिंग वगैरह के, अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर वगैरह के अंदर, तो सबका एक ऑडिट ट्रेल मेंटेन होना चाहिए, जिसको अपन बोलते हैं लॉग्स, जिसको क्या बोलते हैं लॉग्स, ताकि मुझे पता पड़े कब किसने किस चीज में चेंजेस करा है, कब किसने किस चीज में चेंजेस करा है, कब किसने किस चीज में चेंजेस करा है, ताकि ऑडिटर को पता पड़े कि कभी भी एंट्री मॉडिफाई हुई है, क्या गलत थी, क्या सही थी, क्या, वो सब चीज चेक करेगा कि फ्रॉड वगैरह के चांसेस, कब किसने किस चीज में चेंज करा है, कब किसने किस चीज में चेंजेस करा है, यहाँ पे लिख लो, कब किसने किस चीज में चेंज करा है, कब मतलब व्हेन, कब चेंजेस हुआ है, डेट टाइम, किसने किसने चेंजेस कराया उस यूजर की। एक हर एक यूजर के पास अपनी यूजर आईडी पासवर्ड होना चाहिए कि कभी वो चेंज कर रहा है ना तो पहले उसको लॉगिन करना पड़ेगा सिस्टम में, तो हर एक बंदे की अपनी यूनिक आईडी पासवर्ड है, वो लॉगिन करके चेंज करेगा तो पता पड़ जाएगा इसने चेंज करा है, कब किसने, हु मेड चेंजेस, किस चीज में चेंज करा है, कब किसने किसमें चेंज करा है, व्हाट डाटा, किस डाटा को उसने चेंज करा है। मीनिंग एक ट्रेल होती है एविडेंस की, इससे एविडेंस मिल रहा है ना कि कब किसने क्या करा है, ताकि मैं ट्रेस कर पाऊं, हर एक इन्फॉर्मेशन ट्रेस कर पाऊं और ट्रेस करते करते उसके ओरिजिनल सोर्स तक पहुंच जाऊं कि ओरिजिनली ये पास हुआ था पर इसके बाद ये ये चेंज होकर अभी ये हो गया है, ताकि मैं ओरिजिनल इनपुट सोर्स पे उससे पहुंच जाऊं। ये क्रोनोलॉजिकल रिकॉर्ड होता है, पूरा क्रोनोलॉजिकली रिकॉर्ड होता है अपने पास चेंजेस का, ठीक है ना। तो ट्रेल होती है एविडेंस की, ताकि वन टू वन ट्रेस करने के लिए क्रोनोलॉजिकल रिकॉर्ड होता है चेंजेस का। सॉफ्टवेयर जनरली अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर के अंदर होता है ये वाला सिस्टम। अब अपन को क्या चीज़ चेक करनी पड़ेगी कि ये ऑडिट ट्रेल सही से मेंटेन हो रहा है नहीं हो रहा। एक तो भाई आपने बोला ना कब किसने कैसे चेंज कराया था, उनको देखना पड़ेगा कि उस सॉफ्टवेयर के अंदर ऑडिट ट्रेल मेंटेन है, ऑडिट ट्रेल मेंटेन है। पर देखना पड़ेगा कि यूजर आईडी पासवर्ड सब बंदे के पास अलग अलग है, किसी के पास दूसरे के यूजर आईडी पासवर्ड हुआ तो दूसरे के नाम से आके चेंज कर देगा, अपन को लगेगा इसने चेंज करा पर असली में तो उसने चेंज करा था, तो ये सब देखना पड़ेगा। UD cab, cab cab cab, UD cab, UD cab, cab को अपन को ट्रेस करना पड़ेगा किस रास्ते से ले जा रही है, ट्रेस करना पड़ेगा। ये देखो ना क्या पढ़ रहे हैं अपन, ऑडिट ट्रेल मतलब ट्रेसिंग करना किसी ट्रांजैक्शन की। तो कैब, कभी भी अपन कैब बुक करेंगे तो किस रास्ते से आ रही है जा रही है ट्रेस करना पड़ेगा कि ज्यादा बिल ना आ जाए अपना, ज्यादा बिल ना आ जाए, तो कैब को ट्रेस करना पड़ेगा। कैब ऐसे, कैब ऐसे याद रखना तुमको, UD cab, UD cab, UD cab, तुमको ये चेक करनी है, UD cab, U D C A B, U D cap, U D cap, U D cap. User ID password हर एक बंदे के पास अलग होना चाहिए, एक दूसरे को शेयर मत करो। प्लस देखना कि कभी भी during the year audit trail किसी ने सॉफ्टवेयर के अंदर बंद तो नहीं कर दिया ना कि ऑडिट ट्रेल बंद हो गया उस टाइम के अपने पास ट्रांजेक्शन ही नहीं है, ऐसा तो नहीं है ना कि हमेशा पूरे साल भर चलना चाहिए। मतलब कभी भी कोई सिस्टम के अंदर चेंजेस कर तो नहीं दिया ना कि ऑडिट ट्रेल ऑडिट लॉग किस किस चीज़ के चाहिए। ऑडिट लॉग के भी कुछ सेटिंग होती है कि आपको किस किस चीज़ के ट्रेल रखने, किस किस चीज़ के नहीं करने, तो किसी ने अनऑथोराइज कॉन्फ़िगरेशन चेंजेस तो नहीं कर दिया ना। एक्सेस किसके पास है उस ऑडिट ट्रेल का, ऑडिट ट्रेल का एक्सेस किसके पास है, कोई भी जाके डिलीट ना कर दे, एक्सेस करके मॉडिफाई कर दिया, डिलीट कर दिया उस डाटा को, ऑडिट ट्रेल को, और उसका कंटिन्यूसली बैकअप होता है ना, कंटिन्यूसली बैकअप होता है ना। यू डी कैब, यू से यूजर आईडी, डी से डिसेबल, यू से यूजर आईडी सबके पास है, डी से डिसेबल किसने नहीं करा, यू से यूजर आईडी, डी से डिसेबल। कैब, सी से चेंजेस किसने करा कॉन्फ़िगरेशन में, सी से चेंजेस किसने करा कॉन्फ़िगरेशन में, ए से एक्सेस टू ट्रायल बैलेंस, ए से access to audit trail, access to audit trail, B से बैकअप, बी से बैकअप उसने प्रॉपरली रखा। हाई एम्प्लॉय अट्रिशन रेट है भाई, एज एन इंटरनेटर आपको क्या देखना पड़ेगा कि भाई कंपनी के अंदर एम्प्लॉय बहुत छोड़ छोड़ के जा रहे हैं, तो आपको इंटरनेटर को क्या देखना पड़ेगा भाई, ऑपरेशनल एक्टिविटी भी चेक करनी है ना, ये भी ऑपरेशन के अंदर आती है, तो आपको ऑडिटर चेक कर छोड़ के जा रहे हैं, तो भाई जनरली एम्प्लॉय छोड़ के कब जाते हैं, तो उसको पैसा सही नहीं दे रहे, आप उसको सही से इज्जत नहीं कर रहे, वर्क लाइफ बैलेंस वगैरह नहीं दे रहे, ट्रेनिंग नहीं दे रहे, प्रमोशन नहीं दे रहे, या तो पैसा प्रमोशन नहीं दे रहे, या फिर वर्क लाइफ बैलेंस वगैरह नहीं दे रहे, उसके बाद गंदी गाली गलौज कर रहे हो, या फिर उसको जो काम आता ही नहीं उसके लिए आपने उसको रख लिया, ट्रेनिंग नहीं दे रहे, सेफ्टी नहीं रख रहे, तो बेसिक चीज़ें वही वाला होगा, या तो उसको पैसा नहीं दे रही, आपकी पॉलिसीज गलत है। लो मनी, ये पैसे वाला पॉइंट हो गया, ये सारे किसके पैसे वाले पॉइंट हो गए, ये आपकी पॉलिसी रिलेटेड पॉइंट हो गए कि आप उसके साथ व्यवहार अच्छा नहीं कर रहे। Low monetary benefit, monetary benefit बहुत कम है, लेबर वेलफेयर की कोई स्कीम ही नहीं है, प्रमोशन उसका हो ही नहीं रहा है, तो पैसे रिलेटेड मॉनेटरी बेनिफिट नहीं है, लेबर वेलफेयर की स्कीम नहीं है, प्रमोशन उसका हो नहीं रहा है, पॉलिसी गलत है, अनबियरेबल बिहेवियर, आपका जो बिहेवियर कर रहे हो ना आप सीनियर स्टाफ का, वो अनबियरेबल है, कोई नहीं झेलने वाला स्टाफ, वर्क लाइफ बैलेंस दे नहीं रहे, बहुत ज़्यादा स्ट्रेस दे रहे हो उसको, रॉन्ग पॉलिसी है मैनेजमेंट की, रॉन्ग पॉलिसी है, कौन रुकेगा, कौन सा एम्प्लॉय रुकेगा। प्लस जितने क्वालिफाइड बंदे, जितने एक्सपीरियंस बंदे आपको चाहिए थे जिस पोस्ट के लिए, कि इस पोस्ट के लिए सीए रखना था, उसकी जगह आपने कोई CA Inter का बंदा रख लिया, तो वो नहीं कर पाएगा, उतना एक्सपीरियंस का बंदा है वो छोड़ के जाएगा। प्लस आपका जितने बंदे होने चाहिए थे, एक तो एक्सपीरियंस वाला प्लस जितने बंदे होने चाहिए तो उतने ही रखे, पांच बंदे का काम एक जने से करा रहे हो तो वो तो वो भी छोड़ के चले जाएगा, भाई मेरे से नहीं होना पांच जनों का काम। तो एक तो प्रॉपर एक्सपीरियंस वाला नहीं रखा बंदा, प्लस जितने बंदे रखने चाहिए थे वो नहीं रखा, तो ये दोनों पॉइंट यहाँ पे हो गए। ऊपर पैसे वाला पॉइंट, पॉलिसी वाला पॉइंट, एक्सपीरियंस वाला पॉइंट, एक तो एक्सपीरियंस बंदा नहीं रखा और जितने रखने चाहिए तो उतने नहीं रखा। पीपल इनएडिक्वेट है अभी यहाँ पे, उसको जो ट्रेनिंग वगैरह देनी चाहिए थी टाइम टू टाइम पे, वो ट्रेनिंग वगैरह आप नहीं दे रहे, सेफ्टी नहीं है उसके पास, कोई सेफ्टी नहीं है, आप ऐसे ही भेज रहे हो बिना हेलमेट वगैरह के काम करने। पैसा, low monetary benefit, labour welfare, promotion, policy, wrong policy management की, job stress life, work life balance, unbearable staff, unbearable behaviour कर रहे हैं आप उसके साथ, और प्रॉपरली क्वालिफाइड एक्सपीरियंस पर्सन उसके पास नहीं है, पीपल इनएडिक्वेट है, प्लस ट्रेनिंग आप उसको प्रॉपर नहीं दे रहे हो, और सेफ्टी फैक्टर।
आपने एम्प्लॉय कोई भी एक इंटरनल ऑडिटर, इंटरनल ऑडिटर अपने ये ऐसे 610 के अंदर पढ़ा हुआ, मैं यहाँ पे नहीं पढ़ाऊंगा कि 610 के अंदर मैंने पढ़ा था कि कोई भी ऐसा क्रूशियल काम हो जिसमें हायर जजमेंट लगती हो, तो वो हायर जजमेंट का काम पे डायरेक्ट ऐसा नहीं कि इंटरनल ऑडिटर ने कर लिया तो एक्सटर्नल ऑडिटर बोलेगा कि यार ठीक है यार इंटरनल ऑडिटर ने तो कर ही रखा है, मैं इसी पे रिलाई कर लेता हूँ। नहीं भाई, स्टैट्यूटरी ऑडिटर को वापस से, एक्सटर्नल ऑडिटर को वापस से चेक करना पड़ेगा, कोई भी ऐसा हाई जजमेंट वाला काम है उस पर रिलाई नहीं कर सकता। तो वहाँ पे गोइंग कंसर्न अजम्पशन जो है ना वो चेक कर रहा है, रिवेन्यू कैश फ्लो वगैरह सब इंटरनल ऑडिटर ने चेक कर लिया, तो क्या मैं रिलाई कर सकता हूँ? नहीं भाई, जहां पे भी प्लानिंग परफॉर्मिंग मुझे देखना पड़ेगा कि केवल इंटरनल ऑडिटर का क्या क्या काम करा, मैं उसकी रिपोर्ट लेके चेक करूंगा, पर ऐसा नहीं कि उसकी रिपोर्ट लेके चेक करी मतलब मेरा पूरा काम खत्म हो गया मुझे कुछ नहीं करना। नहीं, एक्सटर्नल ऑडिटर को जहां पे भी सिग्निफिकेंट जजमेंट लग रहे हैं वहां पे वो उसके काम पे रिलाई नहीं कर सकता, इंटरनल ऑडिटर के काम पे रिलाई नहीं कर सकता जहां पे भी सिग्निफिकेंट जजमेंट लग रहा है, उसको अलग से करना पड़ेगा। अब ये दोनों क्वेश्चन ना ऐसे 610 के अंदर ही कवर है, आप लिख दो डायरेक्ट असिस्टेंस का भी यूज ले सकता है, वो 610 के अंदर है। इंपॉर्टेंस जब एक्सटर्नल ऑडिटर क्या क्या इवेल्युएट करेगा कि इंटरनल ऑडिटर का कभी काम यूज ले रहा है वो, तो क्या क्या इवेल्युएट करेगा, ये भी ऐसे 610 के अंदर है। अरे पढ़ा था ना अपने सॉफ्ट टी है, यहाँ पे बस सॉफ्ट टी है, एस ओ पी टी है, मैं समझा नहीं रहा, बस वहाँ पे अपने पढ़ा था ना भाई सॉफ्ट टी, स्कोप क्या इंटरनल ऑडिटर का पूरा स्कोप क्या और क्या क्या चीजें कवर करता है इंटरनल ऑडिटर। इंटरनल ऑडिटर का ऑर्गेनाइजेशन स्टेटस क्या है, ऑर्गेनाइजेशन स्टेटस मतलब वो क्या ऑब्जेक्टिव रहेगा नहीं रहेगा, स्ट्रक्चर पॉलिसीज कैसी है इंटरनल ऑडिटर के अंदर। एस ओ पी, पी से प्रोफेशनल केयर की जो इंटरनल ऑडिटर है वो प्रोफेशनली केयर रख के काम कर रहा है नहीं कर रहा। टी से टेक्निकल कंपिटेंस, टी से technical competence, S O P T, SOP T, S O P T, S O P T. Scope, organisation structure, scope क्या इंटरनल ऑडिटर का, ऑर्गेनाइजेशन स्टेटस क्या है उसका, प्रोफेशनल केयर कितनी रख रहा है काम करते हो, और टेक्निकली कितना कॉम्पिटेंट है, ये सब ऐसे 610 के अंदर कवर है सॉफ्ट टी। मतलब मैं कभी भी इंटरनल ऑडिटर को इवेल्युएट करूंगा काम करने के लिए, उसका काम मैं यूज ले सकता हूँ तो मैं क्या इवेल्युएट करूंगा एज एन एक्सटर्नल ऑडिटर। ठीक है सर, ये 610 वाले पॉइंट हो गया। बाकी अपना ये हो गया है पूरा चैप्टर कंप्लीट। चैनल को, youtube channel को याद रख के सब्सक्राइब कर लेना, बाकी भी सारी वीडियोस आएगी। इसके अलावा आपकी कुछ इनोवेटिव वीडियो भी ऑडिट की बहुत जल्दी आने वाली है। कुछ Telegram Channel पे मैं आपको लिंक दे दूंगा, पे मैं Free Notes बहुत सारे देता रहता हूँ, वहां से उठा लेना। आपको Telegram Channel नीचे लिंक दे दूंगा, आपको Free Notes मिल जाएंगे। प्लस आपको पूरी की पूरी बुक अगर परचेस करनी है तो मैं नीचे लिंक दे दूंगा, या आपने बुक देख ही ली होगी, पूरी अच्छी सी सुंदर सी कलरफुल चार्ट टेबलर फॉर्मेट के अंदर। ठीक है, चलो फिर ओके, टाटा बाय बाय।